सुन्या गांदी जी, मन्मोहन सिंग जी, केसी वेनु गोपाल जी, एमद पटेल जी, पीसी चाको जी, सुभाज चोप्रा जी, डायस पे हमारे सब सीनिय नेता, दोनों तरफ हमारे नेता, NSUI, Youth Congress, महिला Congress, सेवा दल, बाईयों और बेहनों, प्रेश के हमारे मित्रों, आप सब का यहां दिल से बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार, मुकुल वासनिक जी, कहाँ आप, आपने, आपने आज, इस छोटे से मैदान में, इतने सारे बबबर, शेर और शेरनिया कैसे कटा कर दिये, और देखिए, एक साथ प्यार से खड़े हैं, यह हमारा कॉंग्रेस का कार्य करता, किसी से नहीं डरता, एक इंच पीछे नहीं हटता, और देश के लिए अपनी जान देने के लिए त्यार रहता है, अच्छा मुझे कहा, मुझे कहा, पार्लिमंट में कल कहा, राहुल जी, सुनिए, सुनिए, पार्लिमंट में कल कहा, बीजे पी को लोगों ने, आपने, भाशन दिया, भाशन के लिए, माफी दीजिए, मुझे कहते हैं, सही बात बोलने के लिए, माफी बोलूँ, माफी मांगूँ, भाईयों और भेनों, मेरा नाम राहुल सवर कर नहीं है, मेरा नाम राहुल गांदी है, में सच्चाई के लिए, कभी माफी नहीं मंगूँगा, मर जांगा, मेरा नहीं माफी नहीं मांगूँगा, और ना कोई कांग्रेस वाल माफी मंगेगा, माफी नरेंद्र मोदी को मांगनी है, नरेंद्र मोदी को देश से माफी मंगनी है, और उनके जो असिस्टन्ट है, अमिध्जा, उनको देश से माफी मंगनी है, क्यूं मंगनी है, मैं आज आपको बताने आया हूँ, सबसे पहले सबसे पहले ये देश कि शक्ती इस देश की आत्मा इस देश की शक्ती इसकी अर्द विवस्ता थी अर्द विवस्ता है नहीं थी पूरी दुनिया हमारी ओर देखती थी कहती थी ये हिंदुस्तान में क्या हो रहा है ये देश, अलग-अलग धर्मों का देश, अलग-अलग जातियों का देश, अलग-अलग विचारधारों का देश, मिलकर एक साथ 9% GDP पर कैसे चल रहा है एक तरफ चीन, दूसरी तरफ हिंदुस्तार, चिंडिया बोलते थे चिंडिया, चाइना और इंडिया, दुनिया का भविश्य चाइना और इंडिया और यह देखिए, यह प्याज पकड़े हुए आज, यह प्याज पकड़े हुए आज, दो सो रुपे, दो सो रुपे, हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता, नरेंद्र मोदी ने स्वयम, अकेले, नश्ट कर दी, खतम कर दी आप तो याद होगा, आज बज़े रात को, तीवी पर आए, भाई और बैनो, पाइट सो रुपे का नोट, हजार रुपे का नोट मैं रद करने जा रहा हूँ और हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता को, नरेंद्र मोदी ने ऐसी चोट मारी, कि आज तक जो नुक्सान हुआ, वो ठीक नहीं हुआ आपसे जूट कहा, आपसे जूट कहा, कहा, काले धन के खिलाफ लड़ाई है, काले धन को खतम करना है, ब्रश्टा चार के खिलाफ लड़ना है, जूट कहा माताए बेहनों के, घरों से, जेब से, युवाओं के जेब से पैसा निकला, और लाकों करोड रुपे, अदानी और अनिल अम्बानी के हवाले किये, उसके बाद गबबर सिंग टैक्स, मनमौन सिंग जी ने कहा, चतामरम जी ने उनसे कहा, इसको आप बिना पाइलेट प्रोजेक्ट मत लागू कीजिए, देश का नुकसान हो जाएगा, जो हमने बनाया है, पुरे देश ने प्यार से, घून पसीने से अर्द्यवस्ता खड़ी किये, नश्ट हो जाएगी, नरे बर्सिंग टैक्स लागू करके ही दिखाऊंगा, कर दिया, और हुआ क्या, 45 साल से सबसे जादा बेरोजगारी हिंदुस्तान में आज, क्या 9% GDP ग्रोफ रेट होती थी, आज 4% पे पहुँच गए हैं, और वो भी, उन्होंने GDP नापने का तरीका बदला, जीडीप नापने का तरीका बदल दिया, तो अगर आप हमारे तरीके से पुराने तरीके से GDP नापो, तो आज 5.5% GDP ग्रोफ रेट हैं हिंदुस्तान का, बाई और बेनो, हिंदुस्तान के सब दुश्मन, मैं नाम नहीं लेना चाहता कि हिंदुस्तान की शक्ती, हिंदुस्तान की अर्द्वबस्ता नश्ट की जाए, और वो काम दुश्मनों ने नहीं किया, वो काम हमारे प्रधान मंत्री ने किया, और फिर अपने आपको प्रधान मंत्री देश भक्त कहते हैं, पूरा का पूरा पैसा, दो तीन उद्योग पतियों को पकhammerा दिया है, सब उद्योग पतियों को नहीं, इस देश मैं बहुत सारे इमांदार उद्योग पती हैं, और मैं इस बात को महनता हूँ, कि अगर किसान इस देश को बनाता है, मज़ूर इस देश को बनाता है, छोटा दुकांदार इस देश को बनाता है तो इमानदार उध्योग पती भी इस देश को बनाता है मगर पिछले पाँच सालों में नरेंद्र मोदी ने मैं एक नाम लेता हूँ एक नाम लेता हूँ पिछले पांच सालों में नरेंद्र मोधी ने अधानी को पचास कॉंट्राइक दिये एक लाग करोर रुपे से जादा देश के एरपोर्ट पकड़ा दिये देश के पॉट्स पकड़ा दिये बिना कॉंट्राइक्टे दे दिया क्यों? क्यों दिया? इसको आप क्या कहेंगे इसको आप चोरी नहीं कहेंगे इसको आप रस्टाचार नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे इसको एक लाग चालिस हजार करोर रुपे कुछी दिन पहले पंद्रा बीस लोगों का कर्जा माद किया है आप से आप से टेलेफोन इस्तिबाल करने के लिए 50% रेट बढ़ा देंगे और फिर बड़े से बड़े उद्योग पतियों का 60,000 करोड रुपए माफ कर देंगे अर्थ विवस्ता क्या होती है जब तक हिंदुस्तान के गरीब लोगों के पास, किसानों के पास, मजदूरों के पास युवाओं के पास जेब में पैसा नहीं होगा तब तक हिंदुस्तान के अर्थ विवस्ता आगे नहीं जा सकती मैं आपको समझा देता हूँ हिंदुस्तान का किसान, मजदूर, युवा, आप लोग माल खरीदते हो जवाद के जेब में पैसा होता है आप चीजे खरीदते हो, करीद तो नहीं खरीदते हो, शर्ट, पैंट, जूता, मॉबाइल फोन, काले चश्मे जैसे आपके हैं, ये आप खरीदते हो, जब आप खरी बनाती है, जब फैक्टरियां ये चीजे बनाती है, आप ही लोगों को उन फैक्टरियों में रोजगार मिलता है, ये एकनॉमिक सिस्कम है, पैसा पहले गरीब लोगों ये जेब में डालो, किसानों के हाथ में डालो, मजदूरों के हाथ में डालो, वही पैसा, किसान, दूर चोटे दुकानदार पैसे का प्रयोग करेंगे चीजे खरीदेंगे चीजे खरीदेंगे डिमांड बनेगा डिमांड बनेगा फैक्ट्रिय बनाएंगे नरेंद्र मोधी ने आप सब के जेव में से पैसा छीन के निकाल दिया बगेल जी ने कहा चट्थिस घर में दो हजार पांट सो रुपे दान के मिलते हैं मध्यबरदेश, राजस्तान, चट्थिस घर, करनाटा पंजाब इन प्रदेशों में हमने करज़ा माफ क्यूं किया इन प्रदेशों में हम सही M.S.P. क्यूं देते हैं क्योंकि हम जानते हैं कि हिंदुस्तान के किसान के बिना अर्द विवस्ता आगे जा ही नहीं सकती मन्रेगा हमने क्यों दिया क्योंकि हम जानते है हिंदुस्तान के मजदूर के बिना ये देश आगे नहीं जा सकता है तो नरेंद मोदी ने पूरा पैसा खीट के अपने दो तीन चार मित्रों को दे दिया और हिंदुस्तान के अर्ध व्यवस्ता को नश्ट कर दिया मगर वो वहाँ नहीं रुके वो वहाँ नहीं रुके बातने का काम करते है आपने पूरे देश ने नरेंद मोदी को चुना क्यों चुना हिंदुस्तान को मजबूत करने के लिए चुना और द्वेवस्ता को मजबूत करने के लिए चुना युवाओं को रोजगा देने के लिए चुना वो काम नरेंद्र मोदी ने नहीं किया चार परसेंट पे जीडी पे पहुँच गई 43 साल से सबसे जादा बेरोजगारी आज बिन भर किसार आता मतिया करने है मैंने पार्लिमेंट में सवाल पूछा भाई बताओ हिंदुस्तान में नरेंद्र मोदी की सरकार है कितने किसानों ने आता मतिया की सरकार जवाब देती हमें मालूम नहीं पार्लिमेंट में सवाल कजवा देती हमें मालूम ही नहीं पर देशों से जाके पूछिए हमें नहीं मालूम इनको ये भी नहीं मालूम कि हिंदुस्तान की रीड की हड़ी के किसान कितने किसानों ने अपनी जान ली शर्मानी चाहिए इन लोगों को मगर पूरे देश को मालूम है पूरा देश जानता है यहाँ हालत क्या है और फिर यह बाटने का काम शुरू करते है एक धर्म को दूसरे धर्म से जम्मू कश्मीर में नौर्थी इस्ट में जाईए असाम जाईए मिजोराम जाईए, मनिपूर जाईए, नागलान जाईए अरुना चल जाईए, देखिए नरेंर मोदी ने क्या काम किया है जला दिया है उन प्रदेशों को आग लगा दिया है साहम में बाटने का काम करते हैं, देश को कमजोर करने का काम करते हैं और आप लोग जो सब यहां आए हो और जो करोड़ों लोग इस प्रोग्राम को टीवी पे देख रहे हैं मैं आप से बात कर रहा हूँ आप इस देश को बाढ़ते नहीं हो आप इस देश को अपने खून पसीने से अपने दिल से ख़़ा करते हो रोज छोटे दुकांदार बेरोजगार युवा ये सब लोग मिलकर इस देश को ख़़ा करते हैं ये आपका खून है ये आपका पसीना है और आपके देश को कमजोर किया जा रहा है हमारे देश को कमजोर किया जा रहा है बोटा जा रहा है और आपकी अर्द्विवस्ता को नश्ट किया जा रहा है और कारण यही है कि नरेंद्र मोदी जी सिर्फ एक बात को देखते हैं एक बात के बारे में सोचते हैं कि उनके हाथ में सत्ता है हाँ या ना सत्ता के लिए हमारे प्रधान मंत्री कुछ भी कर देंगे म मार्केटिंग होनी हुझा न रेंद्र मोधी की कितने घंटे दीखते न बार देखते न भाया यह जो टीवी पर तो यह नरेंद्र मोधी जो दिन बर टीवी पर दिखाई देते हैं और हिंदुस्तान के बागी नेता कोई नहीं दिखता मनमौन सिंग जी को आप टीवी पर देखते हो नहीं देखते ना तो इसका पैसा कौन दे रहा है इसका पैसा कौन दे रहा है इसका पैसा वो लोग दे रहे हैं जिनको नरेंद्र मोधी आपका पैसा चीन कर दे रहे हैं यह सचाई देश की और मैं मीडिया वालों से कहना चाहता हूँ देखो आप पर बहुत बड़ी जिमेदारी पढ़ती है हमारी सरकार थी आप हमारी सरकार पर आक्रमंट करते थे और आपने सही किया मैं स्टेज से कह रहा हूँ कि आपने अपना काम किया मगर आज वो अपना काम भूल गए हो मगर आप भी देशवासी हो आप भी इस देश के हो और मैं हिंदुस्तान के सब इंस्टिटूशन के लोग से कह रहा हूँ हर इंस्टिटूशन में जो लोग बैठे हैं चाहे वो हमारे कॉर्ट में बैठे हो चाहे वो मीडिया में बैठे हो चाहे वो सरकारी आफिसेज में बैठे हो चाहे वो ब्यूरोक्राट्स हो आप ये बात याद रखिए जिम्मेदारी आपकी भी है जब आपको दबाया जाता है कुछला जाता है धमकाया जाता है आप पर आकरमन होता है मीडिया के लोगों पर आकरमन होता है तो ये आप पर आकरमन नहीं हो रहा है ये हिंदुस्तान की आत्मा पर आक्रमन हो रहा है तो मैं आप सब से कहना चाहता हूं बहुत समय हो गیا इस देश को ढराया जा रहा है दबाया जा रहा है अब कॉंग्रेस वाला तो कभी डरता नहीं है कॉंग्रेस वाला बबल शेर होता है नहीं डरता किसी से मगर मैं उन लोगों से कह रहा हूँ जो सरकारी आफिसेज में बैटे है जो मीडिया में बैटे है मैं उन लोगों से कह रहा हूँ डरो मत आपके साथ कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है मिलकर हिंदुस्तान के लिए हमें लड़ना है और जो आज डर है करका महाल है नफरत का महाल है इस महाल को हिंदुस्तान की जंता कॉंग्रेस पार्टी हम सब मिलके मिटा डालेंगे कि आप सब का दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिंद